सिड्नी का ये मैदान हमेशा से ही क्रिकेट के लिए जाना गया है आशा करते हैं आज एक बढ़िया गेम होगा टॉस का समय दोनों कप्तान मौजूद हैं चलिए देखते हैं टेल्स के लिए गए है और ये टेल्स है एक बढ़िया विकेट शुरुवाती रंज जोड़ने के लिए बल्लेगाजी टीम इसका भरपूर फाइदा उठाएंगे दोनों की टीम के लिए ये बहुत बहुत हुकूर्ण है वड़ा ही रोमान चक्मा हो दोनों टीमें अपना सर्व श्रेश्ट प्रदेशन करने का पाउर प्ले ओवर के दोरान बैकिंग टीम को सीमित रखना ह होगा है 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 खेल दिया सीधा फील्डर की उपसे टपा खाया और चौका क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली गेंद पर ही चौका जड़ दिया गर्मा गरम बाउन्डरीज लगाता क्या बाउन्डरीज की है ट्रिक होगी इस पेल में अच्छा पालमें बनाने में को कि शुखर्श करना पग रहा है और लक्ता डिसे रोकना संबर्व पार ने कहा आउट और जश्म का माहौल फिल्डिंग यूनिट में बल्ले बाज आसानी से हार नहीं मानेंगे बल्ले का किनारा दिखाने के लिए DRS लेंगे शायर उन्होंने फैसला किया है कि DRS के लिए नहीं जाएंगे शुरुआ की काम्याभी में फिल्डिंग यूनिट टे काफी मदब की नया बल्ले बाज आता हुआ लगता है अपनी टीम के उमीदों पर खरा उत्रेगा अब आपके दिलिवरी बल्ले बाज पूरी तरह समंझस में अब शॉट्स को बाउंडरी में तब्दील करने में खासी बुश्किल आईगी क्योंकि फिशे जेंग बास कि इस डिलिवरी ने बल्ले बास को बीट कर दिया है बहुत अच्छी फिल्डिंग का नजारा अब ऐसा प्रदेशन बर करार रहना चाहिए बहुत चुंदर स्वीड गेम फिल्ड को चीवते हुए निकल गया तो सूखे को मिली बर्सा इस ताजगी भरे चौके के साथ दन दनाती हुई गेंद बाउंडरी में क्या ये तीन बाउंडरी जेक साथ लगा पाएंगे क्या तूफानी शॉट लगाया है चला पिछ से पहुचा दर्शक धीक हमें चक्का चक्का उदासी बनी खुशी इन्होंने बहुत से तूफानों का सामना एक साथ किया है क्योंने गेंद बहुत अच्छा प्रया स्पील्डर द्वारा बढ़िया थ्रो बल्ले बास की अच्छी सूज बूज जन्नाटेदार शॉट ने भेजा गेंद बास को संदेश आप ऐसी गेंद करते रहिए और चौके खाते रहिए बल्ले बास ने हुक किया और ये शॉट बल्ले के फिल्कुल बीक से अच्छी शुरुआत थी लेकिन अंत भी जल्दी कैच आओ नया बल्ले बास अब समय है स्कोरिंग की गती को बढ़ाने का क्या शॉट लगाया बल्ले बास में एक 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 रंड छोड़ो छे रं से नाता जोड़ो क्या चक्का लगाया है फोड़ो बल्ल फ्री हिट अगे बड़ो रुखा गया उंसाइड की तरफ कि फ्रास कर जा रहा है इनको गेम में वाकर साना चाहिए और कि टिकेट्स लेने का प्रयास करना चाहिए ओ क्या गेम थी दंदनाती हुई गेम जा रही है धर्ती पर कोई ऐसा नहीं जो इसे रोख पाए प्रंट पूट पर आये इंतजार किया और जमाया यह लॉक्टेव ड्रास बहुत संदर स्वीब गेंट फील्ड को चीरते हुए निकल गेंगे खंग हुई तूपान से पहले की शांती इस सब्सक्राइब लगाया बिल्ले बाद में सिंदा सुई बढ़िया कदमों का इस्तमाल यहां चार अंदे कर जाएगी और यह हुप शॉट के लिए गए अपका माल की टाइमिंड उम्दा टाइमिंड क्या यह बाउंडरी की है ट्रिक होगी एक फिल्डल ट्रीपिंग का यार गेंड को पकड़ने के लिए एक और चौका यह बाद में अपने सारे हपियारा आजबान यह हैं लेकिन कुछ काम नहीं कर रहा है स्वीप किया कोई माफी नहीं गेंड बास को हो रही है बांडीज की बरसा गिम्भास कारा बूल सूखे को मेली बरसा इस ताज़गी धरे चौके के साथ गेन रखतार से बाउंडरी के और जाती हुई चार और रन मिलेंगे बैटिंग तीम को पींडर्च मैदान में जा रहे हैं क्या ये तीन बाउंडरी जे एक साथ लगा पाएंगे कैच सीधा फील्डर के सुरक्षित हाथों में एक बहुत खास हिनिंग की जरूरत पड़ेगी टीम का बेड़ा पार करने के लिए पाएंगे पीछे भागे कि बहुत उची चड़ाई है मेरे भाई लेकिन ये काम हमनोंने पहले भी किया है आराम हराम है दूसरी पारी में किया शॉट लगाया है फाडू शॉट जो आसानी से स्टेंड्स को क्लियर कर जाएगा जगे बनाई और जड़ दिया है हुक शॉट लगता है गेल पास को कुछ संदेश देना चाहते हैं पहली गेल पे ही चौका यह आकरमंट स्टंप्स के लिए नहीं था बोस जबर्दस शारी रिक प्रहार बल्ले बास बड़े शॉट खेलने के लिए थोड़ा कतराते हुए कोई रन नहीं इस गेन पर बहुत अच्छी गेन गेन बास की लेकिन अंत में बैट्समन ने शानदार तरीके से उसे डिफंड किया आगे बड़े और ये शॉट सीधा स्टेंट्स के अंगर जिए या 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 सीधा लंबा के लाए डाउन देग्राउंड चार रन के लिए गेन जा रही है इस गेन ने बल्ले बास का सिर लगबाक उड़ा दिया था इस कादिलाना गेन के लिए सथ बॉर्णिंग दी गई है हलके हाथों से अंसाइड पर खेला और बिलकुल आराम से इस बॉल पर आया केवल एक रन विकेट पर जमें दोनों की काफी अच्छी साज़ेदारी स्वीप किया कोई माफी नहीं गेन बास को इस बार डाउन दो पेच्छी से खेल दिया है एक खासा बलॉक किया इस मुश्किल गेन पर वन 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 डाइव तो खूब लगाई लेकिन क्या घर पहुचे बॉलर की जोरदार अपील लेकिन अंध में अंपायर ने नकार दिया बल्लेवास को चौका के रख दिया बल्लेवास को चौका के रख दिया नस्दी की फेल्डर स्वड़ी तरफ चौका के रख दिया नस्दी की फेल्डर स्वूरी तरह चोकास और के अंतिम गेन पर भी बल्लीवास जबर्दस्त बाउंडरी फील्डिंग साइड की ओर से थोड़ी आकरामक शैली का प्रदर्शन लाँ रेंदस्त विकेट के लिए बेकर आई प्रदर्शनु आ को नियुकली और आकरामक अप्रदद आए अ विकीड़ sediment करार ओड़ यहां फील्डिंग में कुछ परिवर्तन डाइव लगाई और करी कमाई बाउंडरी नहीं मिल पाई वन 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 इस पेल में अपनी लाइन ओड लेंध पर लेंटर नहीं रख पा रहे हैं इस और विश्वस निये फील्डिंग से दर्शक पागल हुए जा रहे हैं फील्डर ने बॉल को बहुत जल्दी देख लिया मैदान में बहुत शांदार प्रयास तोनों बल्ले बाज इस पारी में एक दूस्टे को खजबती फूर्ती और तेस थ्रो ये है उन्दाक्षे तरक्षन जब भी ये दोनों क्रीज पर कदम रखते हैं तो बॉल की तो शामत आ जाती है जो से बहतर चार बहतरी जाट इससे जादा आलिशान नहीं हो सकता इनको एक अच्छी साजेदारी बनानी पड़ेगी मजबूत टोटल खड़ा करने के लिए अच्छा लगता है इन दोनों को क्रीज के छोड़ पर देखते हुए हमेशा भरपूर मनोरंजन देने के लिए तयार है और अच्छी फिल्डिंग बहुत अच्छी थ्रोप है किसी दस्टम्स के उपर इस जोडी ने मिलकर सौरन पूरे कर दियें कमाल के सौरन तो गेंद हवाई यात्रा पर चक्का हो सकता है यह वाल्यवास का बहुत बढ़ी अशकर जिसमें मैदान के हर तरफ से रहना है अच्छी ने ने कभी हाता पाई वो तो यह उसमें भी अच्छा करेंगे लगा दिया तुक शक्त टूटू टूटू बहुत तरीबी मामला हो सकता है पल्लेबास ने डाइव लगा दिये फील्डर का बहुत अच्छा प्रयास मगर बॉल को फिर भी नहीं रोख पाई सिंगल्स की लंबी सुरंग को चौके की रोशनी दिखाई दी जवरदस्त बाउंडरी आमें स्विंग करके डिलिवरी बहुत मुश्किल में बॉल की गती को कम किया इस शानदार डाइव से एक बहतरीन गेंज पर उससे भी बहतरीन डिफेंस ओ ये अच्छा नहीं हुआ भीया इस नो बॉल ने बैटिंग टीम को तुफ़ा दे दिया बल्ले बास की बहुत हरी गलती तो भागे पूल होता अगर वो इस तरीके से आउट हो जाते ये फ्री हिट है देखते हैं बल्ले बास क्या कमाल दिखाते हैं बहुत बड़ी चूप फ्री हिट गेंज का सही फाइदा नहीं ले पाए एक संतुष्टी पूर्ण समाप्ती उई बॉलर की क्योंकि बल्ले बास के रनों पर अंकुष लगा के रखा फील्डर ने गेंता बहुत अच्छा नुमान लगाया हर एक सिंगल माइने रखता है भाईया लॉट ओड़ एक मुश्किल ने जबर्दस्त अपील के बावजूद अमपायर बड़ी स्क्रीन पर देखना चाहेंगे बल्ले बास ने कट किया चूके बाहरी किनारा तो नहीं लगा लेकिन कुछ भी हो बल्ले बास इस स्ट्रोक से खुश नहीं है अपील तो बहुत बड़ी और जोरदार थी लेकिन अल्टरा एज बिलकुल चुप कोई सवाल नहीं पवेलियन तक जाने का बहुत अच्छा प्रयास पील्डर द्वारा बढ़िया थ्रो पिच्छी की तरह दोड़े और बाउंडरी से थोड़ा पहले रोका ओवर दो लिकिट गेंज भैकने का निरने लिया है लगता है कुछ अलग करना चाहते हैं स्पिन का समय आक्रमण के लिए आ रहे हैं और फ्रेंट फुट पर आ गया है और बढ़िया तरीके से डिफेंड किया स्वीप की आफूरती से उमीद नहीं थी कि कैच हो जाएंगे स्ट्राइकर जा रहे है पवेलियन का रास्ता नापते हुए समाथ हुई इस बल्लेबास की ये विद्भन सक्पारी इनको अपनी टीम के लिए टिक कर गेम के अंतखिलना होगा बल्लेबास ने आगे बढ़कर डिफेंस किया बल्लेबास ने आगे बढ़कर डिफेंस किया घजब की गेन कोई संदे नहीं है कि बैटिंग साइड हताश हो रही है और ये कैच आउट वील्ड में सही अनुमान के साथ क्या गेन बाजी की है बॉलर ने ये गई एक कॉर विकेड़ अब इसे अंतक रहे कर इस पारी को संभालना होगा ताकि एक अच्छा टोटल खड़ा कर सके गेन को खेलने पर मजबूर कर दिया सूद बूट से की हुई गेन बाजी स्पिनर गेन बाजी करने आये हैं लगातार आफसाइट से हमला किया जा रहा है फील्डर्स का पूरी तरह से वर्चस वो कुछ नहीं मिलने वाला भाई अच्छी गेन कोई रन नहीं इस बॉल पर एक पल से भी कम समय में अपने आपको बॉल के आगे फेका और कर दिखाया किया आप बाउंडरी रोकी है बास बाजूओं में दम है फिर काहे का गम है क्या थ्रो फेकाया अच्छी गेंद बाजी डेफेंस खेलने पर मजबूर कर ही दिया मिड़्विकेट फिल्डर की वो ड्राइव किया लेक्ट साइट की तरफ लेकिन कुई रन नहीं ये हुई कमाल की फिल्डिंग आज तो भाईया क्रिकेट से ज़्यादा एथलेटिक्स देखने को मिल रहा है स्पिनर गेन बाजी करने आये हैं लगातार आफसाइट से हमला किया जा रहा है बाजूओं में दम है फिर काहे का गम है क्या थ्रोप है का है इस गेन पर स्वीप किया नजाकत से एक पल से भी कम समय में अपने आपको बॉल के आगे फेका और कर दिखाया किया आप बाउंडरी रोकी है बास बहुत अच्छी फिल्डिंग बैट्समेन को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं दिया केंट तेजी से पाउंडरी की तरफ जा रही है और लाजवाब डाइव लगाई रोक लिया गेन को स्वीप किया कोई माफी नहीं गेन बास को एक रन के साथ रनों में इजाफा जारी रखा ओ ये दर्थ करेगा चलिए आशा करते हैं ये जल्द ही उठकर आएंगे बहुत अच्छी फिल्डिंग बैट्समेन को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं दिया इस ओवर में एक और डाट बॉल बॉलर इससे बहुत खुश होंगे क्या अंदाज है जीत के मुकाम तक कहुचने का लिपक्षी टीम का पूरा दबाव रहा लेकिन अच्छा प्रदेशन किया जा सकता था गजब का प्रदेशन आज के हीरो ने जीता मैन अफ़ दे मैच भी